एस अगर आप देखेंगे आज बत्तीस रुपये पंद्रह पैसे पे क्लोज हुआ है, दस पैसे की इसमें मामूली सी गिरावट देखने को मिली है। यहाँ से स्टॉक कहाँ जाना चाहिए, अपसाइड या डाउन साइड, उस पर हम बात करेंगे। और हाँ, एक चीज़ मैं और आपको क्लियर कर दूँ, यहाँ पे मार्केट जिस तरह से अभी चल रहा है, यहाँ पे डरने की बात नहीं है। अब दिक्कत क्या हो रही है मैं आपको बताऊँ, जो मैंने देखा दिक्कत ये हो रही है, हम लोग सोच रहे हैं कि अब यहाँ से करेक्शन आएगा, करेक्शन आएगा, इसी डर के मारे कोई पैसा लगा नहीं रहा है। और एफआई या बड़े प्लेस डीआई बोल लीजिए, एफआई बोल लीजिए, वो यहाँ पर क्यों पैसा निकाल नहीं रहे हैं, क्योंकि उनको मिल ही नहीं रहा है वो बंदा जो चाहिए। उनको चाहिए होते रिटेलर। अब रिटेलर यहाँ पे ख़रीदेंगे तब तो वो एग्जिट करेंगे ना, तो उनको कोई स्क्वायर ऑफ करने वाला मिल ही नहीं रहा है। क्योंकि अब देखिए आईपीओ आ गए इतने सारे, अब लोग पैसे निकाल निकाल के आईपीओ में लगा रहे हैं, तो अब वो लंबा वेट करना पड़ेगा एफ I D I को बेचने के लिए। तो मैं यहाँ से तो यही समझ पा रहा हूँ कि इसी वजह से फॉल मार्केट में नहीं आ रहा है। बाकी आपको पता है 2024 में किसकी गवर्नमेंट बनेगी, ये सबके सामने शीशे की तरह साफ हो गया है, तो वहाँ से भी फ़ायदा देखने को मिला है। तो कुल मिला के ये समझिए कि यहाँ पे मार्केट बुलिश है, इसमें ही पैसा बनाया जाता है, यहाँ से डरने से काम नहीं चलेगा। खुद सोचिए, आप मार्केट में आप आए हैं तो रिस्क तो है ही, ठीक है। अगर रिस्क नहीं लेना है तो एफडी सबसे अच्छा ऑप्शन है। तो रिस्क लिया है तो फिर ज़रूर यहाँ पे पैसा बनेगा, क्योंकि मार्केट सही चल रहा है, हर चीज़ सेंटीमेंट सब कुछ सही है, तो क्या दिक्कत की बात है, ठीक है। तो अगर आप स्टॉक को देखेंगे वीकली टाइम फ्रेम में मैंने लगाया है। अब यहाँ पे देखिए नेक्स्ट रेजिस्टेंस क्या है, चालीस रुपये है, तो चालीस रुपये तक तो स्टॉक को जाना ही जाना है। ये देखिए यहाँ पे स्टॉक का आप ये देखिए ना, जब भी अप ट्रेंड रहता है तो बाधा कहाँ कहाँ है, सपोर्ट नहीं देखना होता है। अप ट्रेंड में तो स्टॉक ऊपर ही जाना है, उसमें कोई चीज़ दिक्कत नहीं है। देखिए कि कहाँ पे बाधा आ रही है, नेक्स्ट बाधा चालीस के आसपास है, क्योंकि इसी लेवल से गिरा था स्टॉक। तो अब यहाँ से अगर चालीस जाता है और उसके ऊपर रुक जाता है तो ये स्टॉक पचास के लिए भी तैयार है, याद रखिए ये चीज़। मरीन आप देख ही रहे होंगे, ठीक है। एक भाई थोड़ा सा वायलेट हो गए थे कि मरीन इलेक्ट्रिकल भैया यहाँ से डेढ़ सौ दो सौ चला जाएगा। हर चीज़ हो सकती है, बाज़ार संभव है ये चीज़। आप देखिए यहाँ से स्टॉक 93 तक चला गया, लोग सोच रहे होंगे यहीं पे गिर जाएगा, यहीं पे गिर जाएगा। इनफैक्ट मेरा भी इसमें, मुझे भी डर लग रहा था कि कहीं गिर ना जाए, तो मैंने तो उसमें स्टॉप लॉस कायदे से लगा के रखा हुआ था। लेकिन हाँ, एक चीज़ समझिए, जब अप ट्रेंड होता है ना तो हर स्टॉक चलता है, हर स्टॉक। अब देखिए मैं इसमें एक लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ, अभी कैसे ड्रॉ करें, जल्दी ड्रॉ करना है लाइन, नहीं तो वीडियो लंबी हो जाएगी ना। ये देखिए एक लाइन मैंने ड्रॉ कर दी है। अब इसके ऊपर लोग सोच रहे थे जाएगा ही नहीं, भैया रजिस्टेंस इतना तेज़ यहाँ से गिरा है, अब कैसे ऊपर चला जाएगा, मैं भी सोच रहा था। लेकिन मार्केट हमेशा अलग चलता है, आपकी सोच इतनी है, मार्केट की सोच इतनी है। आप सोचते हैं यहाँ से गिरेगा, वो कहता है यहीं से बढ़ेगा, तो हर चीज़ यहाँ पे अलग ही चलती है, यहाँ पे कोई भी प्रेडिक्शन नहीं कर सकता। तो यहाँ पे आप समझिए कि ये इसको ब्रेक करने के बाद ऊपर सस्टेन कर गया, अब यहाँ से स्टॉक तैयार है डेढ़ सौ तक जाने के लिए। तो उसी तरह से आप देखेंगे एस का भी कंस्ट्रक्ट, मतलब एस सी भी कंस्ट्रक्शन की कंपनी है, उसका भी स्ट्रक्चर बिल्कुल सेम दिख रहा है। यहाँ से स्टॉक ऊपर की तरफ गया है, आप देखिए स्टॉक ऊपर की तरफ गया है और यहाँ पे चालीस का रजिस्टेंस है, आप चालीस के ऊपर निकल गया, वहीं सस्टेन कर गया, रुक गया थोड़े दिनों तक, तो वो पचास के लिए तैयार हो जाएगा। हर चीज़ ऐसे ही तो चलती है मार्केट में, याद रखिए। मार्केट में आए तो घबराना नहीं चाहिए हम लोग को ज़्यादा, अपना प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट करिए, कोई दिक्कत नहीं।
एक स्टॉक नहीं चलेगा दूसरे चलेंगे। बाकी हाँ, एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हुए तो बहुत बड़ी चीज़ आप मिस कर रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे हमने जुआरी एग्रो के बारे में बताया था। अगर आप देखेंगे वन आवर का टाइम फ्रेम में स्टॉक पहले ही घंटे में टारगेट दे चुका था। आप देखिए यहाँ पे कब हम लोग की एंट्री थी और आज खुलते ही नौ पंद्रह पे ही मार्केट स्टॉक तुरंत भागा और दस पंद्रह के पहले ही टारगेट दे दिया। तो इसीलिए कहते हैं टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। हाँ, सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा चैनल को।